हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका साहित्य गंगा चैनल में। उम्मीद है आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं हिंदी जो भारत है, भारत के जो जितने भी हिंदी भाषी राज्य हैं या अन्य भाषी राज्य हैं, कितने राज्य हैं और उनकी क्या-क्या राजभाषाएं हैं, उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। पहले ऐसे प्रश्न पूछे नहीं जाते थे। हाँ, हालांकि जो टीचिंग एग्जाम्स हैं उनमें तो हमेशा इस प्रकार से प्रश्न बनते हैं कि, कि कौन से राज्य की राजभाषा कौन सी है, ठीक है। लेकिन अब हम मैंने देखा कि अब लगभग सभी जो एग्ज़ाम्स होते हैं जिनमें भी हिंदी पूछी जाती है, वहाँ से ये क्वेश्चन आपसे पूछा ही जाता है कि कौन से राज्य में कौन सी राजभाषा है, ठीक है। तो चलिए शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि प्लीज़ यदि लाइक यदि आपको मेरा चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ ये प्रयास अच्छा लगे तो उसे लाइक कीजिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। और आज हम, जैसे कि मैंने बताया, राज्य और उनकी राजभाषाओं को पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले इस क्रम में हम आगे बढ़ते हुए पहला राज्य है हमारा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की जो राजभाषा है वो है अंग्रेजी। ध्यान रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश की अंग्रेजी भाषा, ठीक है। दूसरे नंबर की बात करें असम, असम की राजभाषा असमी है। आंध्र प्रदेश की तेलुगु है। उड़िया की, उड़ीसा की उड़िया है। उत्तर प्रदेश की हिंदी है। कर्नाटक में कन्नड़ भाषा बोली जो राजभाषा है। केरल में मलयालम है। गुजरात में गुजराती राजभाषा है, ठीक है। गोवा में कोंकणी राजभाषा है और मराठी वहाँ की द्वितीय राजभाषा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जम्मू कश्मीर। यद्यपि आपको पता है जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो है वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेश हैं, लेकिन उनकी राजभाषा उर्दू और कश्मीरी डोगरी है, ठीक है। और वर्तमान समय में वहाँ पे हिंदी को भी आ, लागू कर दिया गया है, ठीक है। अब वहाँ पे हिंदी भी शुरू हो गई है, ठीक है। अगला है तमिलनाडु। तमिलनाडु में तमिल भाषा बोली जाती है या राजभाषा कहें हम उसकी, ठीक है। त्रिपुरा में बांग्ला है। नागालैंड अंग्रेजी भाषा। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, मैंने प्रीवियस जो पेपर देखे थे उनमें मुझे काफ़ी ये क्वेश्चन दो तीन जगह मुझे देखने को मिला कि नागालैंड ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें अंग्रेजी राजभाषा है, तो आपको पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा नागालैंड अंग्रेजी राजभाषा है। पंजाब की बात करें तो पंजाबी राजभाषा है और पंजाब की दूसरी द्वितीय राजभाषा जो है वो हिंदी है, ठीक है, ध्यान रखना। अगला है पश्चिम बंगाल, बांग्ला भाषा वहाँ पे राजभाषा है। बिहार की बात करें तो बिहार में हिंदी है। मणिपुर में अंग्रेजी और मणिपुरी, अंग्रेजी राजभाषा है और मणिपुरी भी द्वितीय राजभाषा है, ठीक है। मध्य प्रदेश में हिंदी राजभाषा है और द्वितीय राजभाषा मध्य प्रदेश में आ, अच्छा चलो ये आप मुझे बताइएगा कमेंट करके कि मध्य प्रदेश में द्वितीय राजभाषा कौन सी है, ठीक है। महाराष्ट्र में मराठी है, लेकिन महाराष्ट्र की द्वितीय राजभाषा जो है वो हिंदी है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, महाराष्ट्र की द्वितीय राजभाषा हिंदी। ओके, अगला है मिजोरम। मिजोरम में अंग्रेजी और मिजो राजभाषाएं हैं वहाँ पे प्रथम द्वितीय क्रमशः। मेघालय में अंग्रेजी, खास, खासी और गारो, ये वहाँ पे भाषाएं चलती हैं, ठीक है। राज, राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में हिंदी है। सिक्किम में लेपचा, हिंदी और भोटिया चलती है, राइट। ओके, अगला है हरियाणा। हरियाणा में है हिंदी, हरियाणा में हिंदी राजभाषा है, ठीक है। और हिमाचल की बात करें तो हिंदी राजभाषा है। छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में हिंदी है। उत्तराखंड में हिंदी और उत्तराखंड की जो द्वितीय राजभाषा है वो है संस्कृत, ठीक है, ध्यान रखिएगा। झारखंड, झारखंड की बात करें तो झारखंड में हिंदी राजभाषा है। अब देख लीजिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं संघ शासित क्षेत्रों की। तो पहला इसमें अंडमान निकोबार, इसमें अंग्रेजी, बांग्ला और हिंदी तीनों ही भाषाएं यहाँ पे चलती हैं, लेकिन अंग्रेजी वहाँ की राजभाषा है और बांग्ला हिंदी भी वहाँ पे द्वितीय राजभाषा के रूप में यूज़ की जाती हैं, ठीक है। चंडीगढ़ की बात करें तो चंडीगढ़ में हिंदी राजभाषा है और पंजाबी भी वहाँ पे द्वितीय राजभाषा है, ठीक है। दमन दीव, दमन दीव में गुजराती और मराठी हो गया। दादर नागर हवेली में गुजराती हिंदी हो गया और दिल्ली में हिंदी राजभाषा है, ठीक है। पुदुचेरी में अंग्रेजी, तमिल और तेलुगु। लक्षद्वीप में मलयालम, अंग्रेजी। तो ये आपकी जो भाषाएं हैं ये इन राज्यों की राजभाषाएं हैं, ठीक है। और यहाँ पे प्रथम राजभाषा के रूप में इनका प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपको सभी राज्यों और सभी संघ शासित क्षेत्रों की राजभाषाओं के बारे में बताया। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको ये ज़रूर पसंद आया होगा और यदि पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और इसी तरह से बने रहिए, ठीक है। मिलते हैं इसी प्रकार से अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल।